Guys, मुझे आपको कुछ दिखाना है। आप इस पिक्चर को देखिए, ये एक आम लड़की है। अब आप इस पिक्चर को देखिए, ये एक दुल्हन है। Who is more beautiful? दोनों में कौन ज़्यादा सुंदर है, कौन ज़्यादा खूबसूरत है? अब आप कहेंगे it's but obvious, जो दुल्हन है वो ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो ऐसा क्यों है ये मैं आपको बताऊंगी, पर आप अभी सोच रहे होंगे कि english और दुल्हन इनके बीच का कनेक्शन क्या है। तो गाइस, पहले आप मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए कि क्या आप एक fluent speaker बनना चाहते हैं? अच्छा छोड़िए इसे, आप ये बताइए कि क्या आप fluent english ना बोलकर केवल इतना ही चाहते हैं कि मैं काम चलाऊं english बोल लूँ, मतलब बोल पाऊँ बस इतना। आप इस बात पर ध्यान रखिएगा गाइस कि अगर आप मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो आप काम चलाओ english से काफ़ी ऊपर उठ चुके हैं और आपको और आगे जाना है, एक fluent speaker बनना है और उस जर्नी पर आप आगे बढ़ रहे हैं। तो गाइस, काम चलाओ english को छोड़िए, मतलब आप जो फोकस कर रहे हो ना सिर्फ ट्रांसलेशन पे कि मेरे को कुछ पर्टिकुलर सेंटेंसेस ट्रांसलेट करने आ जाएं, आप उससे ऊपर बढ़िए और सीखिए phrases. आज मैं आपको दे रही हूँ 25 smart phrases जो fluent स्पीकर्स यूज़ करते हैं और अब से आप भी यूज़ करेंगे तो आप भी fluent स्पीकर्स के कैटेगरी में ज़रूर आ जाएंगे। गाइस, अब जो आपका सवाल है कि दुल्हन और english के बीच का कनेक्शन, तो दुल्हन क्यों सुंदर लगती है? क्योंकि उसके चेहरे पर मेकअप होता है। वही लड़की शादी के पहले उतनी खूबसूरत नहीं दिखती जितनी वो अपने शादी वाले दिन दिखती है, क्योंकि उसके चेहरे पर मेकअप होता है। तो phrases भी english लैंग्वेज में मेकअप का काम करते हैं और ये मेकअप यूज़ करते हैं fluent स्पीकर्स। बट जब काम चलाओ english आप ट्रांसलेशन में ही लगे हैं तो इतना नहीं सोचते हैं आप, राइट? तो आपको भी ये मेकअप लगाना है अपनी english में, मतलब अपनी लैंग्वेज को कुछ इस तरीके से सजा कर पेश करना है कि सामने वाले पर इंप्रेशन अच्छा पड़े। आप नोटिस करिए, अगर आप कुछ बोल रहे हैं और सामने वाला उबासी ले रहा है तो कॉन्फिडेंस पहले ही हिल जाता है। लेकिन अगर आप कुछ बोल रहे हैं और सामने वाला बिल्कुल स्माइल करते हुए आपकी बात को बड़े गौर से सुन रहा है तो कॉन्फिडेंस अपने आप भर जाता है। तो गाइस, कॉन्फिडेंस के साथ english बोलना है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा। अगर आप इस वीडियो में एंड तक बने रहते हैं तो मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि आप रिग्रेट बिल्कुल भी नहीं करेंगे और आपको बहुत मज़ा आने वाला है। आप खुद कहेंगे कि मैं कहाँ किन चक्करों में पड़ा हुआ था, मुझे भी phrases सीख के एडवांस स्पीकर बनना है। Hey guys, my name is Kanchan, you are watching me on English Connection. Without wasting a single minute, let's get started. So the first one is I don't buy it. अगर आप लिटरल मीनिंग पे जाएंगे तो बाय का मतलब ख़रीदना, लेकिन यहाँ इसका मतलब है मैं नहीं मानता या मैं नहीं मानती। अक्सर जब कोई कुछ कहता है तो आप कहते हैं मैं नहीं मानता, वहाँ पे आप इसे यूज़ करेंगे। For example, he said he didn't do it but I don't buy it. उसने कहा कि उसने ऐसा नहीं किया लेकिन मैं नहीं मानती।
No, I don't buy it.
अगला फ्रेज है why so blue. इसका मतलब है इतने उदास क्यों हो।
जब कोई उदास दिखे तो आप इस चीज़ को पूछ सकते हैं। For example, why so blue, is everything okay? इतने उदास क्यों हो, क्या सब ठीक है? Guys, मुझे पता चला है कि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्दी से नीचे जो रेड कलर का बटन आ रहा है उसे क्लिक करके सब्सक्राइब करें। उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन बिल्कुल उसी टाइम पर मिल जाए जैसे ही मैं नई वीडियो डालती हूँ और आप बिल्कुल सही समय पर सबसे पहले मेरी वीडियो को देख पाएँ। The next one is I beg to differ. इसका मतलब होता है मैं आपसे असहमत हूँ। लेकिन यहाँ पर जब आप I beg to differ बोलते हैं तो ये एक पोलाइट तरीका है, क्योंकि आप ऐसे भी तो बोल सकते हो I don't agree, लेकिन ये पोलाइट तरीका है जब आप बोलते हो I beg to differ. For example, A says we should get a new car, हमें एक नई कार ले लेनी चाहिए। B says I beg to differ, मैं आपसे असहमत हूँ। The car we have works fine, जो कार हमारे पास है ठीक काम करती है।
I beg to differ, infant.
Now next, if you insist, इसका मतलब होता है अगर आप इतना कह रहे हैं तो। अक्सर आपको लोग इंसिस्ट करते हैं, आप किसी के घर जाते हैं, आपको विदाई मिलती है तो भी तो वो इंसिस्ट करता है इंसान कि आप उसे ले लें। तो आप क्या बोल सकते हैं, I can keep it if you insist, मैं इसे रख सकती हूँ या रख लेती हूँ अगर आप इतना कह रहे हैं तो।
If you insist.
The next one is what's eating you, इसका मतलब है तुम्हें क्या खाए जा रहा है। यहाँ लिटरल ट्रांसलेशन ही है बट ये यूज़ होता है as a phrase, what's eating you. तो जब कोई काफ़ी दुखी दिख रहा है, परेशान दिख रहा है, तब आप इसे यूज़ करें। आप बोलें you seem really upset, तुम काफ़ी चिंतित दिख रहे हो। व्हाट्स ईटिंग you, तुम्हें क्या खाए जा रहा है, मतलब तुम्हें क्या चीज़ है जो परेशान कर रही है।
What's eating you?
The next one is I told you so, मतलब मैंने तुमसे कहा ही था। तो अगर कोई चीज़ ऐसी हो जाती है जिसके लिए आपने पहले ही किसी को आगाह किया था और बोला था कि ऐसा होगा, तब आप इसे यूज़ करते हैं। For example, I knew that was a bad idea, I told you so, मुझे पता था कि वो एक बेकार आइडिया है, मैंने तुमसे कहा ही था।
I told you.
So the next one is don't sweat it, मतलब चिंता मत करो। तो आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं जैसे जब आप चिंता करते हैं पसीना आता है, सो don't worry बोलते हैं, don't sweat it बोलिए। Example, what's done is done, जो हो गया सो हो गया, so don't sweat it, so चिंता मत करो।
Look, we just need 5 minutes. Don't sweat it.
The next one is you bet, मतलब करूंगा ही या करूंगी ही। यहाँ पर आप येस बोलते हो लेकिन एक डेफिनेट वे में बोलते हो कि पक्का करूंगा ही। A says, could you help me move in tomorrow? क्या तुम मेरी कल दूसरे घर में जाने में मदद कर सकते हो? सो बी कहता है you bet, what time, means हाँ किस समय। सो हाँ करूँगा ही, किस समय, ये मतलब है।
You bet. Thanks for lunch.
अगला है कमिंग राइट अप, मीन्स बस अभी आ रहा है। तो किसी रेस्टोरेंट में आप जाते हैं, ऑर्डर करते हैं, वहाँ पर आपको वेटर भी बोल सकता है कमिंग राइट अप, मीन्स खाना जो है अभी आ रहा है। घर में भी आप बोल सकते हैं your food is coming right up, आपका खाना अभी आ रहा है।
Coming right up.
अगला है I messed up, मतलब मैंने गड़बड़ कर दिया। तो जब कभी आपसे गलती हो जाए तो आप इसका यूज़ करें। For example, he is really upset with me, वो मुझसे बहुत नाराज़ है।
I messed up, मैंने गड़बड़ कर दिया।
I messed up.
Our next phrase is what a small world, मतलब दुनिया कितनी छोटी है। एग्जाम्पल देखिए, I didn't know that you knew my aunt, मुझे नहीं पता था कि तुम मेरी चाची को जानते हो। What a small world. तो देखिए ना कि हर दूसरा किसी तीसरे को जानता है। जब ऐसा कुछ बताना हो तो आप इस तरीके से बोलेंगे। आपने इतने phrases सीख लिए लेकिन अभी तक आपने लाइक बटन पर क्लिक नहीं किया, तो गाइस जल्दी से वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे ही phrases और लेकर आऊँ तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में आपको लिखना है दिल मांगे मोर। इतना लिखते ही मैं आपके लिए और भी बहुत सारी ऐसे वीडियोज़ लेकर आऊँगी जो आपकी english को इम्प्रूव कर सके। The next one is sure thing. जैसे आप बोलते हो फॉर श्योर या फिर श्योर मतलब ज़रूर, तो वही सेंस यहाँ भी होता है, श्योर थिंग मतलब ज़रूर। Sure thing, I will call you once he tells me the truth. पक्का मैं तुम्हें कॉल करूँगा या ज़रूर मैं तुम्हें कॉल करूँगा जब वो मुझे सच बता देगा।
Sure thing. Just do me a favor and sit tight for a
Our next phrase is don't be a stranger. इसका मतलब होता है टच में रहना, मतलब भूल ना जाना। आप अक्सर देखते हो कि लोग काफ़ी दिनों तक एक दूसरे से नहीं मिलते या कोई टच में नहीं रहता बिल्कुल भी, तो आप बोलते हो कि आप तो मुझे भूल ही गए, तो आप इस तरीके से यूज़ करेंगे don't be a stranger. Example, it was really nice seeing you again, तुमसे दोबारा मिलकर बहुत अच्छा लगा। Don't be a stranger, भूल मत जाना, टच में रहना।
Don't be a stranger. All right.
The next one is it's written all over your face. इसका मतलब ये तो तुम्हारी शक्ल ही बता रही है। कोई खुश हो तो भी चेहरे से पता चल जाता है, कोई दुखी हो तो भी पता चल जाता है। For example, I know that you are sad, मुझे पता है कि तुम दुखी हो। It's written all over your face, ये तो तुम्हारी शक्ल ही बता रही है।
How'd you know?
It's written all over his face.
अगर आप स्टेप बाय स्टेप english बोलना सीखना चाहते हैं तो आप मेरे ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में अभी तक ऐप नहीं है तो आप प्ले स्टोर पर जाएं, english connection टाइप करें, ऐप को इंस्टॉल करें और वहाँ भी हर दिन कुछ नया सीखें। The next one is cat got your tongue, मतलब बोलती बंद हो गई क्या, या फिर मुंह में दही जमी है क्या। तो जब कोई कुछ बोल नहीं पाता तब ऐसे आप बोलते हैं। एग्जाम्पल, व्हाट्स the matter, बात क्या है। कैट गॉट your tongue, बोलती बंद हो गई क्या, या फिर मुंह में दही जमा रखी है क्या।
What's the matter? Cat got your tongue?
The next one is I am sick of it, मतलब मैं इससे पक चुका हूँ। तो कोई चीज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है, बार बार होती है, तो आप पक जाते हैं उससे, तब आप इसे बोलें। For example, I am not sure about you but I am sick of it, मुझे तुम्हारे बारे में नहीं पता है बट मैं इससे पक चुका हूँ।
I'm sick of it. They're taking over.
The next one is keep me in the loop, मतलब मुझे खबर देते रहना। जैसे आपके फ्रेंड्स का ग्रुप होगा और आपको सब कुछ पता है अभी, लेकिन आप कुछ दिनों के लिए बाहर जाते हैं तो आप चाहते हैं कि जो भी चीज़ें हों, जो भी बदलाव आए, सब कुछ मुझे पता हो, मुझे खबर मिलती रहे, तो आप इसका यूज़ करते हैं। For example, I really want to know what happens, मैं सच में जानना चाहता हूँ कि क्या होगा, so keep me in the loop, तो मुझे खबर देते रहना।
Keep me in the loop about the situation if you think there's
Our next phrase is you made it, मतलब तुम आ गए। इसका एक और मतलब भी होता है जब आप कोई काम करने में सफल हो जाते हैं, और यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ तुम आ गए बोलने के लिए। सो एग्जाम्पल देखिए, you made it, I didn't think you were going to show up. तुम आ गए, मुझे नहीं लगा था कि तुम आओगे।
Well, you made it. I'm so thrilled.
The next one is you never know, मतलब कुछ कह नहीं सकते कि क्या हो जाए। तो फ्यूचर में क्या होगा कुछ कहा नहीं जा सकता, कुछ ऐसा सेंस होता है। Example, he still could change his mind, वो अभी भी अपना मन बदल सकता है। You never know, कुछ कह नहीं सकते।
You never know.
The next one is no sweat, मतलब कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप बोलते हो नो प्रॉब्लम, मतलब आप अग्री करते हो कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम, वैसे आप बोलोगे no sweat. For example, I can do it for you, no sweat, मैं तुम्हारे लिए ये कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, no sweat.
No sweat.
Our next phrase is it's a deal, मतलब डील हो गई। एक तरीके से आप अग्री करते हो कि अब मैं ये करूँगा या करूँगी। So A says if you cook dinner I will pay you 100 rupees. अगर तुम डिनर बनाते हो तो मैं तुम्हें 100 रुपये दूंगी। तो बी क्या कहता है, sounds good, it's a deal. So मतलब सुनने में प्लान अच्छा है तुम्हारा, it's a deal, अब मैं करूँगा या करूँगी।
It's a deal.
All right, it's a deal.
The next phrase is take it easy, मतलब आराम से करो। एग्जाम्पल देखिए, you are putting too much pressure on yourself, तुम खुद पर बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल रहे हो। टेक it easy, आराम से करो, relax, take it easy.
You don't know. Okay, no, Ray, take it easy. I'm
Our next phrase is what's going on, मतलब क्या हो रहा है या क्या चल रहा है। एग्जाम्पल, he looks upset, वो परेशान दिख रहा है। व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या हो रहा है।
What's going on with him?
आगे है गेट टू the point, मतलब मुद्दे पर आओ। जब कोई इधर उधर की बात कर रहा है, आप समझ नहीं पा रहे हैं कि उसका मेन मुद्दा क्या है, तो आप बोलते हो get to the point. Example, get to the point, you are making no sense, मतलब जो तुम कह रहे हो उसका कोई सेंस नहीं बन रहा है, तो सीधे मुद्दे पर आओ।
Get to the point, Mr. Stilson.
Now last but not least, beats me, इसका मतलब होता है मुझे नहीं पता। तो जैसे आप बोलते हो I don't know, वैसे ही आप बोल सकते हो beats me. Example, what is he talking about. A कहता है कि ये किस बारे में बात कर रहा है, तो बी कहता है बीट्स मी, मतलब I don't know, मुझे नहीं पता।
You know why we're here?
Beats me.
अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो जल्दी से इसे शेयर करें। सबसे पहले अपने फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप्स में सबके साथ शेयर कर दें ताकि हर कोई साथ में english सीखे और साथ में आगे बढ़े। Guys, हम साथ में आगे बढ़ेंगे तभी तुम्हारा देश आगे बढ़ेगा। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।